नमस्ता दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्य सनातन में जिस प्रकार से जतिन प्रसाथ जिनके की कयास पिछले दो साल से लग रही थी कियो बार्जिंता पार्टी को जोइन कर सकते हैं जिस प्रकार से उनके पिता ने भी सोन्या गांदी के खिलाफ इलेक्शन लड़कर के अपने बगावती सुर पहले ही खरी भाषा में प्रस्तुत कर दिये थे उसके उपर मैंने काफी टाइम पहले ट्वीट भी किया था लेकिन क्योंकि मेरा ट्वीटर हैंडल अभी सस्पेंड हो रखा है उपाद्यक्ष पद्व पर हमेशा ही कॉंग्रेसी लोग काबिज रहे जिस लीक को तोड़ने के लिए जतिन प्रसाद के पिता जी ने भी काफी कोशिशे की थी उन सब को देखते हूं में लगता है कि भारती जंता पार्टी के लिए जो कहा जा रहा था के नेतर तो बदल जाएगा यहां पर कुछ बड़ा होने वाला है आपसी अंतर कलाय चल रही है भारती जंता पार्टी में योग्या दित्तेनात को केंदर में बुलाया जा सकता है यहां कि सत्ता किसी और को सौपी जा सकती है खबर वो फैली और रियालिटी में हो क्या गया कि जतिन प्रसाद ही कॉंग्रेस छोड़ करके भारती जंता पार्टी में शामिल हो गए है आज हम बात करेंगे कॉंग्रेस के इविलूशन की यानि कि इसका जो क्रमानुगत इसमें परिवर्तन आये हैं उनकी पहले किस प्रकार से एओ ह्यूम की कॉंग्रेस पार्टी आई उसके बाद में वो नहरू पटेल की कॉंग्रेस बनी उसके बाद में कॉंग्रेस आई बन बहुगुणा परिवार पहले ही भारतिजिंता परिटी में आ चुका है जिस प्रकार से कॉंग्रेस परिटी लगातार अपने युवा नेत्रत्व को न कारते हुए अपनी ही परिवार के लोगों को केंद्री नेत्रत्व में लाने के लगातार प्रयास कर रही है जिस प्रकार से प्रियंका गांधी वाडरा हो उसका पती भू माफिया हो चाहिए उसके बच्चे हो इन सब को जिस परकार केंदरी राजनीती के केंदर में लाने की कोशिश लगातार सोन्य गांधी कर रही हैं उनसे काफी सारे युवाओं में आकरोश तो है ही इससे पहले जब सिंधिया परिवार में बड़ी सेंद लगी थी उस समय पर एक और क्यास लगया गया था कि सचिन पाइलेट निकट भविशे में भाजपा में शामिल हो सकते हैं और इसके पीछे एक बड़ी वजा ये भी है कि हिमंत अविश्व सर्मा जो की पहले कॉंग्रेस पार्टी में थे जिनक कद आसाम के अंदर वहां के मुख्यमंतरी से भी बड़ा हो गया था और आप भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से भारते इंता पार्टी में शामिल होते ही उनको इस बड़ी जीत के बाद में बिना किसी विरोध के निर विरोध रूप से उनको आसाम का सीम भी बना दिया ग तो जादूगर अशोक गहलोत जी पूरी तरीके से राजस्थान की सत्ता के उपर काबिज हुए बैठे हैं ये वही राजस्थान है और ये वही अशोक गहलोत जी है जिनके शारसनकाल में एक पांस साल की बच्ची प्यास से मर जाती है ये वही राजस्थान है जहां पर त जाते हैं लेकिन जैपूर में मंदिरों पर तारा लटका दे जाता है ये वही राजस्थान है जहां पर एक मीना परिवार में बेटी की शादी होने पर उनके उपर एकलाग का जुरुमाना लगा दिया जाता है जबकि उस बात को सुनकर के उस बेटी का पिता डिप्रेशन से मर भी जाता है लेकिन दूसरी तरफ राजस्थान के अंदर बड़े बड़े जलसे निकलते हैं बड़े बड़े जनाजे निकलते हैं उन पर कोई भी कार्यवाही नहीं होती है अर्थात तुष्टी करण की राजनीती और वो भी मुस्लिम तुष्टी करण की राजनीती के चलते राजस्थान में जहां पर हाल फिल हाल इस्थितियां बहुत ज़्यादा खराब हैं वहीं पर एक दूसरा बड़ा कांड हुआ था कि सचिन पाइलेट जी जो की एक युवा नेता हैं उनको उप मुख्यमंत्री पद से भी अटा दिया गया था और अभी भी आपने कोई विवस्था नहीं है जिससे व्याकुल होकर के खुद सचिन पाइलेट इस बात को कह चुके हैं कि अभी तक लगातार दस महिनों के बाद भी हमारी मांग लगातार उठने के बाद भी हमारी एक भी मांग पूरी नहीं हुई है ऐसे समय में जब हम देखते हैं कि सिंधि किया जिस प्रकार हिमंता विश्वा सर्मा को स्विकार किया जिस प्रकार से पॉंडिचेरी में खुद कॉंग्रेस से आयो हुए नेता को ही सियम बनाया गया जिस प्रकार से गोवा में कॉंग्रेस में से आने वाले नेताओं को मुख्य पदों पर रखा गया और वो भी उन लोगों को जिनके अंदर की प्रतीभा तो काफी थी जो की युवा तो थे जिनके पास में आइडियास तो खूब थे लेकिन उनको कॉंग्रेस में इस वज़ा से तूल नहीं दी गई क्योंकि ये एक राजशाही परिवार है और राजशाही परिवार में कभी भी राजा और उसकी संतानों के आगे किसी की भी नहीं चलती भले ही राजा की संतान कितनी भी निठली, कितनी भी निकम्मी और कितनी भी महमुर्ग क्यों ना हो। अर्थात जो व्यक्ति अपने आपको सत्य अइंसा, कर्म निष्ठा, सत्य निष्ठा के जितने भी पैमाने थे उनके उपर खरा उतारने की बात क्या करता था आज उनी की पीडी कुछ एक करोड के घोटाले में पकड़ी जाती है और उनको साउथ अफ्रिका में जेल मेट डाल देता है भारत में भी इस परकार के बहुत सारे घोटाले हुए हैं और ये कोई 3-3 करोड के घोटाले की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर तो अकेला एक कलमाडी यानि के सीला दिक्सित का एक छोटा सा प्यादा भी 20,000 करोड का बड़ा गोटाला कर लेता है लेकिन उन तक को कोई सजा नहीं होती है दो-दो लाग करोड रुपे के गोटाले पिछली सरकारों ने किये लेकिन उन पर कोई भी कारवाई नहीं होती है यह वही महंदास करमचांद गांधी का देश है जिनके लोग यदि बाहर जाकर के सवा तीन करोड के गोटाला भी करते हैं तो उनके उपर ना केवल इतना जुरुमाना रखा जाता है बलकि साथ साल की सजा भी होती है और यहाँ पर नोटों के उपर महंदास करमचांद गांधी की फोटो होती है उन्हीं गांधी की सपोर्टिड कॉंग्रेस पार्टी में लोग कई-कई लाग करोड का गोटाला कर लेते हैं लेकिन बारत वर्षमन को कोई विसजा नहीं होती है अपने ही नवाब जादो शहजादो को सत्ता सौपने के चक्कर में इन लोगों ने बहुत सारी युवा प्रतिभाओं का सत्यनाश किया है ऐसे समय में समय रहते उन लोगों को पार्टी वाजी छोड़ करके अन्ने स्थान पर अपने भविशे को तलासना चाहिए दोस्तों आपको क्या लगता है कि निकट वविशे में राजस्थान की जो सत्ता है जो वहां की सरकार है क्या उसमें आपको किसी तरीके का फेर बदल होने की कोई उमीद है सचिन पाइलेट से आपको क्या आशाएं है, क्या उम्मीद है और क्या उनको राजस्थान कॉंग्रेस का साथ छोड़ करके राजस्थान के मुख्य मंत्री पद पर आसीन कर देना चाहिए आपके इस विशे में क्या विचार है हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा आप इस वीडियो में हमारे साथ बने रहे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो आपको जानकारी से भरपूर लगे तो उसको सब के साथ में शेयर अवश्य करें मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय, जैहिन वंदे मात्रम